नालंदा जिले के सो सराय थाना इलाके के बड़ी पहाडी मनसूर नगर मोहला में एक महला ने फासी लगा कर आत्म हत्या कर ली जैसे ही पुलिस को सूचना मिले पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए बिहार शरीप सदर अस्पताल भेज दिया मृतिका शुशील कुमार की पत्नी 29 वर्सी रानी देवी बताई जा रही है मृतिका की मा हरनौत थाना चंडी मोर निवासी राजेश प्रसाद की पत्नी उशा देवी का आरोप है कि भाई के मरने के बाद उनकी दामात का भावी के साथ अवैत सम्मंद था परसु राद भी उनकी बेटी ने दोनों को रंगे हाथ पकड़ लिया था जिसकी शिकायत उसने अपनी मा से की थे मंगलवार को माईके वाले उसके घर पहुँच कर दोनों को समझाने का प्रयास किया था बापजूद आज दोनों के बीच इसी बात को लेकर विवाद हुआ और जब उसका पती दुकान चला गया तो भावी और उसके पुत्र ने गला दबा कर उसकी हत्या कर दी जबकि पती का कहना है कि उसकी भाई की मौत कैंसर की वजह से हुई थे इस दोरान इलाज के लिए उसकी मा ने बहुतों से कर्ज ले रखे थे आई दीन कर्ज के रुपे मांगने घर पर लोग तकादा करने आया करते थे इस कारण मेरी पतनी डिप्रेशन में रहा करती थे आज जब हम दुकान चले गए और बच्चे पढ़ने चले गए तो इसी दोरान उसने फासी लगा कर आत्म हत्या कर ली आज क्या हुआ कि इसका जो भाभी है और उसको भतीजा है उसका भाभी और इसका बेटा सो रहा है शान एक नाम है आता है माँ झाल